अगर आपको किसी से लगाव हो और आप उसे पाना चाहते हैं तो सारी कायनाद भी उसे पाने के लिए आपके साथ बड़ी शिद्दत से लग जाती है जी हां ये कहानी है बैंगलूरू के नटराज उपाध्या की जिनें बचपन से ही पेड़ पौधे लगाने का शौक था वह जब स्कूल में थे तो वो अपने किसान पिता के साथ पेड़ लगाने जाते थे नटराज उपाध्याय बड़े होने के बाद इंजीनियर की नौकरी करने लगे लेकिन उसके बाद भी पेड़ पौधों की चाहत उनके दिल से नहीं गई नटराज 2008 में अपनी नौकरी छोड़ चुके थे और अपने इस जुनून को फिर से धरातल पर लाने के लिए महनच शुरू कर दी आज अपने घर के आसपास और छट पर एक जंगल बना दिया है जिसे वो अर्बन एवरग्रीन जंगल कहते हैं अपने इस जंगल में पर लाफ पर लाफ पर लाफ नहीं जंगल कहते हैं उनके इन जंगल में पेड़ पौधों की कुल 300 प्रजातिया हैं जिन में से 50 पेड़ हैं, कम से कम 50 प्रकार की तितलियां और 10 प्रकार के पक्षियों ने इस मिनी जंगल का दोरा किया है जिसमें गिलहरी, चमगादर और बंदर भी इस जंगल में आ चुके हैं नटराज का कहना है कि उन्होंने इस पेड़ को ड्रम के अंदर डाल कर इन पेड़ों को बढ़ाया है आज हमारे इस जंगल से ना सिर्फ खुपसूरती बढ़ी है बलकि हमारे पर्यावरण में हो रहे पॉलूशन को भी कंट्रोल किया जा रहा है खुपसूरत फुलों से ही आप उनके इन जंगलों की खुपसूरती का अंदाजा लगा सकते हैं उनका ये जुनून ही था कि 2100 वर्क फीट में नटराज उपाध्या ने एक अर्बन जंगल खड़ा कर दिया है ऐसे ही लोग अपने जुनून के साथ ही देश के लिए अपना कर्तव्य निभाते हैं और साकार करते हैं माई इंडिया, माई ड्यूटी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमें कॉमेंट सेक्षन में लिख कर जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 भारत वर्ष